दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर हमें कमेंट्स आते हैं कि अमेरिका के अंदर गोल्ड सिल्वर का जो फ्यूचर का डेटा आता है वो तो फ्री है, उसके बावजूद भी आप इसका एनालिसिस देने में चार्ज क्यों करते हो? तो दोस्तों, मैं इसका आपको एक सिंपल एग्जाम्पल ये वीडियो से देना चाहूँगा। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, ये सिल्वर का अमेरिका के अंदर आया हुआ डेटा है और ये डेटा पिछले हफ्ते का है। नॉन कमर्शियल वाले, जिन्हें हम डंप मनी भी बोलते हैं और जिनका ज़्यादातर समय नज़रिया गलत जाता है, 4748 कॉन्ट्रैक्ट्स को उन्होंने तेज़ी की तरफ से कम किया था और उसी समय पर उन्होंने 1460 कॉन्ट्रैक्ट्स को मंदी की तरफ ऐड किया था। यानी कि दोस्तों, नॉन कमर्शियल वालों का डेटा सिल्वर के लिए पिछले हफ्ते बहुत ही अच्छा था, तो ये हफ्ते सिल्वर के अंदर तेज़ी बननी चाहिए थी। उसी तरह से आप कमर्शियल वालों का डेटा भी देख सकते हो। कमर्शियल वालों को हम बोलते हैं स्मार्ट मनी, क्योंकि कमर्शियल वालों में आते हैं गोल्ड सिल्वर के प्रोड्यूसर्स, मर्चेंट, यूजर्स, प्रोसेसर्स और बुलियन बैंक्स, और इसीलिए इन्हें स्मार्ट मनी बोला जाता है, जो मार्केट को चलाते हैं। आप देख सकते हो कमर्शियल वालों ने सिल्वर के अंदर 388 कॉन्ट्रैक्ट्स को तेज़ी की तरफ ऐड किया था और उसी समय पर उन्होंने एक बहुत ही बड़ी क्वांटिटी यानी कि 6404 कॉन्ट्रैक्ट्स को मंदी की तरफ से काटा था। यानी कि कमर्शियल वालों का डेटा भी सिल्वर के लिए बहुत ही अच्छा था। तो दोस्तों, उसके बावजूद भी ये हफ्ते सिल्वर के अंदर गिरावट क्यों आ रही है? उसी तरह से आप गोल्ड का डेटा भी देख सकते हो। नॉन कमर्शियल वाले, जिन्हें हम डंप मनी बोलते हैं, 19,041 कॉन्ट्रैक्ट्स को तेज़ी की तरफ से कम किया था। यानी कि नॉन कमर्शियल वालों का डेटा यहाँ पर भी गोल्ड के लिए पॉजिटिव था। उसी समय पर आप कमर्शियल वालों का डेटा भी देख सकते हो। कमर्शियल वालों ने 2315 कॉन्ट्रैक्ट्स को तेज़ी की तरफ से कम किया, लेकिन उन्होंने बीस हज़ार बयानवे कॉन्ट्रैक्ट्स को यानी कि एक बड़ी क्वांटिटी को मंदी की तरफ से काटा था। तो दोस्तों, आपने देखा गोल्ड और सिल्वर का डेटा पिछले हफ्ते जो आया था वो गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही अच्छा संकेत दे रहा था ये हफ्ते के लिए। उसके बावजूद भी दोस्तों आपने देखा या फिर आप देख रहे हो कि गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावटी आ रही है। तो आप ये जितना इजी समझते हो ये इतना इजी नहीं है।
हमने हमारे मेंबर्स के लिए ये शनिवार को गोल्ड सिल्वर का ये जो फ्यूचर का डेटा आया है, इसका एनालिसिस का वीडियो दिया था। ये एनालिसिस वीडियो के अंदर हमने ये क्लियरली बताया था कि ये हफ्ते का डेटा गोल्ड सिल्वर के लिए पॉजिटिव है, लेकिन आपको गोल्ड सिल्वर के अंदर तेजी में नहीं आना है। हमने हमारे ये वीडियो के अंदर, यानी कि शनिवार की वीडियो के अंदर जो मेंबर्स के लिए बनाया था, एक साल का डेटा एनालिसिस दिया था और एक साल के डेटा एनालिसिस से हमने ये उन्हें दिखाया था कि डेटा तो आपको अच्छा दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये डेटा अच्छा नहीं है और आने वाले दिनों में गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट ही आएगी। दोस्तों, अगर आप सोचते हो कि आप एक हफ्ते का, दो हफ्तों का डेटा देखकर ये समझ जाओगे कि गोल्ड सिल्वर के अंदर क्या होने वाला है, तो आपके सामने डेटा फ्रीली अवेलेबल है और ये डेटा क्लियर संकेत दे रहा है कि गोल्ड सिल्वर के अंदर ये हफ्ते तेज़ी बननी चाहिए थी, लेकिन ये तेज़ी क्यों नहीं बन रही है। तो आप जितना समझते हो ये डेटा एनालिसिस उतना इजी नहीं है। आपके पास कम से कम एक से दो साल का डेटा होना चाहिए ताकि आप आज के डेटा को पिछले एक से दो साल के डेटा से कंपेयर कर सको और अगर आप इसे कंपेयर करके एनालाइज कर पाओ और उसके बाद अगर आप इसे चार्ट के ऊपर सही ली बैठा पाओ तो ही आपका एनालिसिस सही जा सकता है। दोस्तों, मैं ये कोई भी दावा नहीं कर रहा हूँ कि मेरा एनालिसिस हर समय सही जाता है, लेकिन हमारे ये शनिवार के वीडियो के अंदर गोल्ड सिल्वर का डेटा अच्छा होने के बावजूद हमने हमारे मेंबर्स को ये क्लियरली बता दिया था कि गोल्ड सिल्वर के अंदर अगले हफ्ते भी गिरावट ही आएगी और ये गिरावट का कारण हमने उन्हें एक साल के डेटा एनालिसिस से बताया था। हमने जो ये हमारे मेंबर्स के लिए शनिवार को अमेरिका के गोल्ड सिल्वर का फ्यूचर डेटा एनालिसिस का वीडियो बनाया था, अगर ये किसी को देखना है तो हम आपको ये एनालिसिस वीडियो का लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में, उसी तरह से ये वीडियो के अंत में भी दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आप ये वीडियो को तभी देख पाओगे जब आप हमारे चैनल के मेंबर बनोगे और मेंबर बनने के लिए आपको वीडियो के नीचे अभी ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा। ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करके आप हमारे चैनल के मेंबर बन सकते हो और उसके बाद ही आप ये वीडियो को देख सकते हो।
दोस्तों, हमने लगातार कहा है कि आप अगर गोल्ड सिल्वर के अंदर रेगुलरली काम करते हो तो हमारा डेटा एनालिसिस आपको आपके काम में मदद डेफिनेटली कर सकता है। दोस्तों, एक बार मेंबरशिप लेके आप हमारा एनालिसिस तो देख ही सकते हो। दोस्तों, हमारी फीस सिर्फ 599 है, यानी कि आप बोल सकते हो छः सौ रुपये है। और हमारे फिक्स चार वीडियोस तो आते ही है, यानी कि आप हमारे एक हफ्ते के लिए एक वीडियो के लिए एक सौ पचास रुपये ही दे रहे हो। दोस्तों, अगर आप गोल्ड सिल्वर के अंदर रेगुलरली काम करते हो तो हमें नहीं लगता है एक सौ पचास रुपये की अमाउंट कोई बड़ी अमाउंट है, जो आप देकर हमारा ये डेटा एनालिसिस हर हफ्ते देख सकते हो। अगर आपको हमारे चैनल का मेंबरशिप नहीं लेना है तो भी कोई इशू नहीं है, हम आपको गोल्ड सिल्वर का ओवरऑल व्यू तो रेगुलरली दे ही रहे हैं। आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर कल ब्रेकआउट कंफर्म हो चुका है और डॉलर इंडेक्स आज भी ऊपर जा रहा है। दोस्तों, अभी जब तक डॉलर इंडेक्स ये नीचे की ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग नहीं देता है, हमारा नज़रिया डॉलर इंडेक्स में गिरावट का तो नहीं रहेगा। डॉलर इंडेक्स के अंदर अगर कोई गिरावट आती है तो हमें लगता है वहां से फिर से एक बार तेज़ी ही बनने वाली है। आप देख सकते हो गोल्ड के लिए हमने आपको क्लियरली बताया था दो हज़ार चौंसठ डॉलर ये महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है और गोल्ड जब तक इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है, हम हमारा नज़रिया गोल्ड के अंदर तेज़ी का बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और आप देख सकते हो पिछले दो दिनों में गोल्ड के अंदर एक अच्छी गिरावट आई है। उसी तरह से आप सिल्वर को भी देख सकते हो। सिल्वर के लिए भी हमने ये क्लियरली बताया था कि राइजिंग ट्रेंड लाइन से सिल्वर ने ब्रेकडाउन दिया है और ये ब्रेकडाउन के नीचे ही वो कंसोलिडेट कर रहा है। सिल्वर डेली चार्ट के ऊपर 200 दिनों के सिंपल और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के भी नीचे है और हमारा नज़रिया इसीलिए सिल्वर में भी तेज़ी का नहीं है। आप देख सकते हो सोमवार को एक छोटा कंसोलिडेशन हुआ और अभी ये दो दिनों में एक अच्छी गिरावट सिल्वर के अंदर भी आ चुकी है। दोस्तों, गोल्ड जब तक दो हज़ार चौंसठ डॉलर के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है, हमारा नज़रिया गोल्ड में तेज़ी का नहीं रहेगा। और अगर गोल्ड ये नीचे की ट्रेंड लाइन को क्लोजिंग बेसिस पर तोड़ देता है तो गोल्ड के अंदर गिरावट बढ़ सकती है। उसी तरह से सिल्वर भी अगर ये नीचे की ट्रेंड लाइन को क्लोजिंग बेसिस पर तोड़ता है तो सिल्वर में भी गिरावट आ सकती है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.